Hello everyone, आप सब का स्वागत है मेरे नए वीडियो में जिसमें मैं आपको ले जारी हूँ देव भूमी उत्राखन जहां आपको मैं एक स्पेशल और अच्छी सी बहुत ही स्वादिस्ट जो खाली स्वाद के लिए ही नहीं जानी जाती अद्भुत चट्निया हैं जो आपके स्वा इस वीडियो के माध्यम से आपको पता चल जागा कि वो खितनी टेस्टी हैं और कैसे बनाई जाती हैं उनके प्रोसीजर में आपको एक एक करके उनकी रेसिपी बताऊंगी तो शुरू करते हैं पहले हरी चट्नी से जो की बहुत ही मनमोहक होती है इसे बनाने के लिए हरा अधनिया फुदीना और लैसुन के पत्तों की जरुवत पढ़ती हैं इसमें अधरक भी मिला सकते हैं और जो स्वाद को एनेंस करेगा इन्हें धोकर अच्छे से सिल्वर्टे में पीस ले मिक्सी कब बिल्कुल यूज ना करे क्योंकि मिक्सी से पीसने से उसको इतना उनका टेक्श्चर अच्छा नहीं आता इसमें टमाटर लैसुन और प्याज भी मिला सकते हैं और फिर जितना आपको टेस्ट अच्छा लगे उसे साब से नमक और मिर्च भी मिला सकते हैं दूसरी चटनी की रिसिपी है जो आप ध्यान से सुनिए ये है भट की चटनी जिससे कड ठीक काले भट डाल दे और उसे सूती कपड़े से हिलाते रहें जब भट भूनते हैं अच्छे से तो कुछ अच्छी सुगंद भी आती है और उसके बाद जब वो हलके ब्राउन से होने लगें तो उसे उतार दें और फिर उसको ठंडा होने पर पीसले सिल्वटे में इसमे हरा पुदीना भी मिला सकते हैं स्वाद के अनुसार नमक मच में लाएं इसमें खटा पन लाने के लिए आप थोड़ा सा नीबू भी डाल सकते हैं ये थी दूसरे टाइप की चटनी शायद ये आपने सुनी भी नहीं होगी शायद उत्राखंड के लोग इसे जानते हो लेक इसे गड़ाई या तवे में हलका सा फ्राई भून दिया जाता है और धान रखना है कि ये जादा न भूने क्योंकि जादा भूनने से थोड़ी कड़वी हो जाएगी और स्वाद के लिए इसमें धन्या पुदीना जो आप मिलाना चाहें लैसुन मिला सकते जिससे ये और इसटी लगेगी क्योंकि सिल्बटे में पीसने से उसका टेक्शर थोड़ा अलग होता है और स्वाद भी अलग आता है इसलिए हरी चटनी तो वैसे सभी जानते हैं और पूरे इंडिया में सभी लोग बनाते हैं लेकिन जो बाकी मैंने चटनी बताई भांग की चटनी और बताऊंगी भाट की चटनी यह थोड़ी डिफरेंट है यह सरफ और सिर्फ उत्रांचल में ही जादा बनाई जाती है और खाई जाती है इसके बाद आती है भंग जीर की चटनी इसमें यह तिलहन प्रजाती का है असल में इसकी चटनी जब यह बनाई जाती है तो यह देख पुदीना और अन्य पत्ते डाल कर चट्मी के को बनाया जाता है जिससे कलर थोड़ा अलग हो जाए तो यह दूसरी चट्नियों से थोड़ी सी डिफरेंट है और अब है भांग की में चट्मी जो की बहुत ही फेमस है उत्रांचल में जिससे भांग को अच्छे से भुन ले मीडियम फ्लेम में धीरे धीरे क्योंकि यह चटकने भी लगता है तो ध्यान रखें सावधानी रखें आख में ना जाए और उसके बाद इससे नमक मिच के साथ थोड़ा सा निबू डाल कर पीस ले इसकी तासिर गर्म होती है इसलिए इसको कोशिश करें कि सर्फ ठंडी के सीजन में मिदलब विंटर सीजन में ही खाए गर्मियों में खाना सेफ नहीं है कभी कबार आप फ़रज चेंज खा सकते हैं उसके बाद एक और स्पेशल चटनी है जिसे कहते हैं चुलू या खुमानी की चटनी जो की बहुत ही फेमस है इसमें क्या करते हैं कि खुमानी की जो पहार का गूदा होता है उसे निकाल देते उसकी सीट्स को छोड़ और इसमें फिर पुदीना लैसुन प्याज मिला कर सिल्बटे में पीस ले दामक मर्ची अ आप कभी भी बना के थोड़े ज्यादा दिन के लिए रख सकते हैं इसमें थोड़ा पानी की मात्रा कम होती है इसके अलावा एक और स्पेशल चटनी है जो शायद आपने सूनी भी नहीं होगी जिसका नाम है भड़ पकी की चटनी इसके लिए थोड़ा प्रोसीजर अलग ह इसमें आलू के छोटे छोटे दाने जो होते हैं गरम राक के अंदर रख देते हैं और फिर उसमें थोड़ा सा टमाटर भी इसी तरह भून लेते हैं आग के अंदर रखे मतलब जो राक है गरम राक उसमें गरम कोईले या लकडी उसके अंदर रखा जाता है धुड़ी दे द्रग भी मिला ले अब सभी को सिल्बटे में पीछी पीस लीजिए देखिए कि त्यार हो गई आपकी भड़ पकी की चटनी यह बिल्कुल ही अलग और न्यू टाइब की चटनी है हमारे लिए जो नहीं जानते लेकिन उत्राइंचल में यह बहुत ही फेमस है इसके बाद एक और आती है काली खटाई जिससे देखने में थोड़ा रंग से ही कह सकते आपकी यह इसका नाम काली खटाई क्यों रखा गया है गलगल के रस को खूब पका कर रख लिया जाता है इस रस को पकाने पर यह जम जाता है थोड़ा ठिक हो जाता है और फिर इसे काफी दिन के लिए भी रखा जा सकता है, तब इसे कहते हैं काली घटाई, खटे की जरुरत पढ़ने पर जैसे आपको कोई चटनी को खटा बनाना है या कोई डेश को खटा बनाना है तो आप इसे इसके छोटे टुकड़ों को यूज कर सकते हैं, जिससे कि आप को ये मेरी नई नई चटनियां जो मैंने आपको बताई हैं उत्रांचल की फेमस चटनियां, जो कि शायद सबको पता ना भी हो, तो अच्छी लगी होंगी, ये जानकारी और अपना ध्यान रखे, खुश रहे, मैं फिर मिलूंगी एक नई और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए, प्लीज सब्सक्राइब कीजेगा, लाइक कीजेगा, और मेरी महनत को थोड़ा सा सरा होगे आप, तो मुझे भी अच्छा लगेगा, उतना मैं मोटिवेट हो जाओंगी, तब तक के लिए अपना ध्यान रखे, खुश रहे, और फिर मिलेंगे जल्दी न